नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर सचिन देव और आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो है intraveneous यानी naso me injection kaise lagaya jata hai. तो मैं आज आपको इंजेक्शन लगा करके दिखाऊंगा और देखिए मैं यहाँ पर तोड़ रहा हूँ इंजेक्शन को, आपको ऐसा नहीं करना है। एक ट्रिक होती है इसे तोड़ने की, वो मैंने video में बनाई हुई है, आप उस video को जाकर के प्लेलिस्ट में देख सकते हैं कि इंजेक्शन कैसे तोड़ें। तो यहाँ पर मैं उसी विधि का, उसी टेक्निक का इस्तेमाल करके इंजेक्शन तोड़ रहा हूँ। आपको ऐसा नहीं करना है, घर पर ऐसा नहीं करना है। घर पर क्या, स्कूल में, बाहर भैया कहीं नहीं करना है, बाथरूम में, टॉयलेट में कहीं जा करके नहीं करना है। तो ये आपको टेक्निक नहीं अपनानी है। अभी मैं सिरिंज निकाल लेता हूँ और सिरिंज में इसे मैं अच्छे से फिलअप कर लूँगा। जो मुझे इंजेक्शन लगाने हैं, दोनों इंजेक्शन को मिला करके लगाना है, एक पेशेंट को लगाना है, उन्हें कुछ प्रॉब्लम है तो उसी का मैं इंजेक्शन भर रहा हूँ और ये दोनों इंजेक्शन को अच्छे से मैं फिलअप कर लूँगा। एक इंजेक्शन फिलअप हो चुका है और दूसरा इंजेक्शन भी अब मैं फिल कर रहा हूँ। तो यहाँ हो चुका है। और अब जो एयर बबल्स हैं उन्हें निकाल लूँगा, थोड़ा सा हल्का सा पिचकारी सी जो ड्रॉप है उन्हें बाहर निकाल लूँगा प्लंजर की मदद से। अभी रिकैप कर देता हूँ और कॉटन की मदद से जहाँ पर जिस एरिया पर मुझे लगाना है उसे मुझे स्प्रिट की मदद से यानी जो अल्कोहल है वो लेना है और उसकी मदद से इसे एरिया को साफ़ करना है ताकि कोई बैक्टीरिया तो कोई कीटाणु वगैरह कोई इस तरह के आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, तो उसे अच्छे से हमें साफ़ करने के लिए स्प्रिट की, अल्कोहल की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर आप नस देख सकते हैं, वेंस देख सकते हैं। देखिए तीन वेंस आपको बड़े बड़े आराम से दिखाई दे रही होगी। तो बैंड बांधने की भी ज़रूरत नहीं है, बट बैंड बांध लेना चाहिए ताकि नस और भी प्यार से उभर करके सामने आए। अभी देखिएगा नस जो है, वेंस जो है आपको कैसे बड़ी आसानी से विजिबल हो जाएंगी। तो मैं बैंड बांध देता हूँ, बैंड को कस देता हूँ थोड़ा सा ताकि आप देख सकें। ये देखिए कितने प्यार से, और जो तीन नस आपको दिखाई दे रही है बिल्कुल जैसे तीन विकेट हों, क्रिकेट में आपने देखे होंगे विकेट होते हैं, ये देखिए। और लेग स्टंप मैंने चुना है, यानी कि जो ये वाली नस है, लास्ट वाली नस है, तो ये मुझे मैंने चुनी है और इस पर मुझे इंजेक्शन लगाना है। कितने प्यार से, कितनी उभरी हुई दिखाई दे रही है बड़े प्यार से। और फिर हम इसको रुई से, कॉटन से इसे हम इसे साफ़ कर लेंगे। और देखिए साफ़ करने के बाद तो भैया माशाअल्लाह कहना ही क्या, बहुत ही प्यार से आप इसे देख सकते हैं, बड़े आसानी के साथ इस पर इंजेक्शन लगाया जा सकता है। तो ये वाली नस मैंने चुनी है और इस नस पर मैं इंजेक्शन लगाऊंगा। इन तीनों में से आप किसी पर भी लगा सकते हैं, ऐसा नहीं कि इस पर लगाएं, तीनों में से किसी पर भी। तो डिग्री जो होगी, एंगल जो होगा वो होगा तीस डिग्री, नब्बे डिग्री नहीं, पैंतालीस डिग्री नहीं, हमें तीस डिग्री। ये देखिए तीस डिग्री पर हमने इंजेक्शन को लेना है और इसे आराम से इसे लगा देना है बड़े प्यार से। और पीछे को देखना है खींच के प्लंजर को ब्लड आता है नहीं आता है, या ये ध्यान में रखें। अगर नस में इंजेक्शन लगा रहे हैं तो आपको ब्लड आना चाहिए, पीछे की तरफ को निकालते हैं जब। तो ये देखिए आपने देखा होगा स्क्रीन पर ये ब्लड आया है। नस में इंजेक्शन आना चाहिए और जब हिप्स पर लगाते हैं, कूल्हे पर लगाते हैं या मांस में कहीं लगाते हैं तो खून नहीं आना चाहिए, और नसों में लगाते हैं तो खून आना चाहिए। दोनों में बस यही अंतर होता है, यही चीज़ का हमें ध्यान रखना होता है। अब धीरे धीरे प्लंजर को आगे बढ़ाएंगे, दवाई को अंदर पहुँचा देंगे।
ये देखिए बड़े प्यार से, कोई जल्दबाजी हमें नहीं करनी है, कोई जल्दी हमें नहीं मचानी है, कहीं भागे नहीं जा रहे हैं, पैसे दे करके जाएगा मरीज, तो भैया धैर्य बनाए रखें, किसी भी तरह की कोई जल्दबाजी नहीं करनी है। सावधानी हटी दुर्घटना घटी और भैया सब्जी पूरी बटी, तो भाई ध्यान रखें। और इसे देखिए रब नहीं करना है आपको, आपको इसे प्रेशर के साथ दबा करके रखना है और रब नहीं करना है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अब इस हाथ को ऐसे मोड़ देंगे, दैट्स इट.